आइए इस वीडियो में देखते हैं कुछ बहुत ही कॉमन english spelling mistakes. अब ये मैंने अपने कुछ तजुर्बे से देखा है कि कुछ beginners, intermediate learners, even advance learners इन स्पेलिंग्स को गलत लिखते हैं। हो सकता है इनमें से कुछ स्पेलिंग्स को आप भी गलत लिख रहे हो। तो आइए इन कुछ नज़र डालते हैं बहुत ही कॉमन स्पेलिंग्स जिनको लोग कई बार गलत लिख देते हैं। पहला वर्ड जो है वो है ट्यूशन। अब मेरे प्रोनाउंसिएशन पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैं बोल रहा हूँ ट्यूशन। अगर आप इसको ट्यूशन बोलेंगे तो शायद आप इसको लिख भी यही देंगे। तो कई बार इस वजह से लोग ट्यूशन गलत लिखते हैं क्योंकि इसको बोला जाता है ट्यूशन। तो इसकी जो करेक्ट spelling है वो है T U I T I O N. अब ये मैंने इतनी कॉमनली लोगों को गलत लिखते देखा है कि मैंने इवन कुछ english जो कोचिंग के क्लासेस होते हैं जहाँ पे english पढ़ाई जाती है, मैंने वहाँ पे देखा है english ट्यूशन ये वाला लिखे हुए, जबकि आपको लिखना है ट्यूशन। ये पूरा ट्यूशन नहीं बोलना है आपको, आई को बहुत, इस आई को बहुत ही छोटे समय के लिए प्रोनाउंस करना है, ट्यूशन, ना कि ट्यूशन। तो जब आप ट्यूशन बोलेंगे तो आपका इंट्यूशन भी हो जाएगा यही लिखने का। तो ट्यूशन है, ये आई है यहाँ पे, बहुत ही common spelling mistake जो मैंने ऑब्जर्व करी है। आइए अगली spelling पे नजर डालते हैं। ये spelling है आर्ग्यूमेंट। आर्गुमेंट किसी से कोई बहसबाजी हो जाए या कुछ कोई दलील दे रहे हैं कोई, तो उसको हम लोग आर्गुमेंट कहते हैं। अब आर्ग्यू की spelling ये है और मेंट हम ऐसे लिखते हैं, लेकिन जो इसकी सही spelling है वो है A R G U M E N T. तो ये ई आपको आर्ग्यूमेंट में नहीं लिखना है, तो ये ई एलिमिनेट कर देना है आर्ग्यूमेंट से। तो argument A R G U M E N T. Problem इसकी यही होती है क्योंकि हम आर्ग्यू को A R G U E लिखते हैं तो उसमें केवल एम ई एन टी जोड़ के लोगों को लगता है कि ये सही spelling होगी। नेक्स्ट spelling को देखते हैं। नेक्स्ट spelling जो काफ़ी गलत लिखी जाती है वो है एक्सप्लेनेशन। कुछ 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 प्रॉब्लम यहीं से जुड़ी हुई है। हम एक्सप्लेन को ऐसे लिखते हैं लेकिन हम एक्सप्लेनेशन में आए नहीं लिखते हैं। So this is E X P L A N A T I O N ना कि ये ये आई आपको हटा देना है। तो एक्सप्लेनेशन ये लिखा जाएगा। तो ट्यूशन, आर्ग्यूमेंट, एक्सप्लेनेशन। आपको देखने से लग रहा हो कुछ जगह दिक्कतें आती हैं जहां हम प्रोनाउंसिएशन गलत लिखते हैं, कुछ जगह दिक्कतें आती हैं जहां हम जो एक कॉमन वर्ड है, जो स्टैंड अलोन वर्ड है, जो अकेला लिखा जाता है, उससे हम डिराइव करने की कोशिश करते हैं स्पेलिंग्स, तो गड़बड़ियां होती हैं। नेक्स्ट spelling पे नज़र डालते हैं। ये है, अब इसको मैं नहीं कह सकता कि मैंने बहुत कॉमनली लोगों को गलत लिखते देखा है, लेकिन इसको भी मैंने गलत लिखते हुए देखा है लोगों को। ये spelling क्लैरिटी है और इसमें क्लियर नहीं लिखना है आपको, बल्कि ये ई हटा देना है। तो आप लिखेंगे C L A R I T Y, clarity. Clarity नहीं, मुझे क्लैरिटी नहीं है, चीज़ें साफ नहीं हुई हैं, अभी पता नहीं है क्या चल रहा है, देयर इज़ नो क्लैरिटी। एक लास्ट spelling डिस्कस कर लेते हैं। इनमें मैं पांच स्पेलिंग्स डिस्कस करूंगा जो बहुत कॉमनली गलत करते हैं लोग। uh, ये spelling गलत करने का कारण बहुत ही सिंपल है। uh, आप spelling पे नज़र डालिए। spelling है अनटिल। अब जो इसका सही वर्जन है वो है विद अ सिंगल एल। अब कई बार ये लगता है कि ये क्या मतलब है, यहाँ पे टिल में आप डबल एल, अब टिल हम लोग लिखते भी हैं, अनटिल का मतलब है जब तक, जब तक वो नहीं आता मैं नहीं जाऊंगा, until he comes I won't go. तो कई बार लोगों को लगता है कि यार ये टिल जब डबल एल के साथ लिखा जाता है तो अनटिल में क्यों नहीं, तो इसी वजह से यहाँ एक और एल लग जाता है। याद रखने के लिए आप इसको ऐसे सोच सकते हैं कि अगर आप फुल को ऐसे लिखते हैं एफ यू एल एल, तो क्या आप यूजफुल में भी डबल एल लगाते हैं? नहीं, आप सिंगल एल लगाते हैं। क्या आप हेल्पफुल में भी डबल एल लगाते हैं? आप सिंगल एल लगाते हैं। लेकिन इससे ही आप ना मान लें कि हमेशा ऐसा होगा, क्योंकि एक एक्सेप्शन इसका ये है कि एक spelling है फुलफिल, जिसमें अमेरिकन्स डबल एल के साथ लिखते हैं और जो ब्रिटिश हैं वो सिंगल एल के साथ लिखते हैं। तो there are exceptions to rules as well, but anyway समझने के लिए आप ये समझिए कि अनटिल में सिंगल एल आपको लिखना है, तो चीज़ें इजी रहेंगी, आपकी spelling mistakes नहीं होंगी। Tuition, argument, explanation, clarity, until, ये पांच काफ़ी कॉमन, नए सेट्स हम बाद में देखेंगे, नए सेट्स ऑफ spelling जहां पे लोग गलतियां करते हैं, बट ये पांच काफ़ी कॉमन हैं। Uh, मुझे आप कमेंट्स में लिख के बताइए कि कौन सी spelling mistakes आपने देखी हैं लोगों को करते हुए, so that I can cover them in the next videos. I hope this helps. Take care.